अभी तुम ताज्जुब कर रहे होगे कि मेरा चेहरा क्यों नहीं है आज की वीडियो में। तो यार तुम में से बहुत सारे लोगों को ये चेहरा पसंद है और तुम मेरी ओवर एक्टिंग को एंजॉय करते हो, बट कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनको मेरा कंटेंट पसंद है बट मेरा चेहरा देख के उनको उनकी मरी हुई बंदी याद आ जाती है। तो ये वीडियो सिर्फ उन लोगों के लिए जिनको कंटेंट एंजॉय करना है। करो, नाचो। And to the rest, don't worry bros, I know that I am the most good looking guy in India. What, you don't believe me I am good looking guy?
ਚੱਲ ਛੱਡ chill, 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 ਚੱਲ ਛੱਡ chill, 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 ਚੱਲ ਛੱਡ chill, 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 ਚੱਲ ਛੱਡ chill।
Welcome back guys, आप देख रहे हैं Gyaani 2.0 और मैं हूं आपका फेवरेट होस्ट। भाई तेरी शादी क्यों नहीं हुई? मजाक चल रहा है यहाँ पे। पर कोई बात नहीं, आज ये वीडियो मेरे लिए नहीं, ये वीडियो है South Indian Movies के लिए। हाँ, मैं उन्हीं फिल्मों की बात कर रहा हूं जहां पे बदला the revenge होता है, धोखा the fraud होता है। मतलब हालात अब ये है, जब साउथ इंडियन में किसी के घर में बच्चा होता है तो डॉक्टर मुबारक हो लड़का हुआ है ऐसी बातें नहीं करता। डॉक्टर कहता है मुबारक हो लड़का द सन हुआ है। जब श्रुति हसन जैसी लड़की मेरे जैसे लौंडे से पट जाए जिसके पास ना गुड लुक है, ना पैसा है और ना इंटेलिजेंस। तुम्हें पता है तुम साउथ INDIAN MOVIE देख रहे हो। और नहीं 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 नहीं, नहीं, मैं ये नहीं कह रहा कि वो लोग बेवकूफ होते हैं, they are really smart. And if you don't believe me watch this. Bollywood ने तुम्हें बेवकूफी बनाया है, इससे ज्यादा इंटेलिजेंट वे नहीं मिल सकता तुम्हें नारियल पीने का। और अगर तुम इतने मासूम हो जिनको अभी तक नॉर्थ और साउथ INDIAN Movies का डिफरेंस नहीं पता, कुछ नहीं करना, गूगल इमेज खोलो और टाइप करो साउथ इंडियन और रिजल्ट देखो, और फिर वही काम नॉर्थ इंडियन के साथ करो। भैया हवस दोनों जगह है, बट वो श्योर है कि उनको कौन सी हवस देखनी है। और भाई साहब इनकी फैन फॉलोइंग मैं तुम्हें समझाता हूँ। एक असली और एक सच्चा फैन वो ही होता है जो साउथ INDIAN Movies को hindi डब में यूट्यूब पे देखता है और उनके गाने तक स्किप नहीं करता। तो अगर तुम यहां तक टिक चुके हो और ऑफेंड नहीं हुए तो thank you so much. और जो ऑफेंड हो चुके हैं और फिर भी देख रहे हैं तो मेरी रिक्वेस्ट बस तुमसे इतनी होगी कि यहीं पे छोड़ दो, क्योंकि शायद मैं कुछ ऐसा बोल बैठूं जो तुमको पसंद नहीं आएगा, बट वो गलत नहीं है। एज इन इंडियन हम सबको ना फक you बोलने में बड़ा मजा आता है। असली हद South Indian Movies करते हैं, क्योंकि ये लोगों को फक you नहीं बोलते, ये साइंस फिजिक्स को फक you बोलते हैं। Gravity fuck off man. और अगर तुम्हें मेरी बात में यकीन नहीं हो रहा तो ये देख लो, शक्तिमान के कॉन्सेप्ट को इतना मिसयूज किसी ने नहीं किया। और अगर तुम उन लोगों में से जिसको अभी भी मेरी बातों पे यकीन नहीं, तो ये नेक्स्ट सीन जिसमें गोलियों का साउंड इफेक्ट मुक्कों के साउंड इफेक्ट से डाल दिया। Logic, fuck you man. और अगला सीन देखने के बाद तो तुम अपने ऊपर सवाल उठा दोगे कि India ओलंपिक्स में गोल्ड क्यों नहीं जीत। अरे कैसे जीतेगा, अच्छे निशानेबाज तो मूवीज बना रहे हैं।
अभी तुम में से ना बहुत सारे लोग क्रिकेट के फैन होंगे, कुछ लोग फुटबॉल को पसंद करते होंगे और मेरे जैसे लोग आज भी गिल्ली डंडा खेलते हैं। बट अगर तुम फुटबॉल के फैन हो तो ना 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 ना, don't call yourself a fan, क्योंकि तुमने असली फुटबॉल तब तक नहीं खेला जब तुम एक फुटबॉल से चार बंदों को गिरा नहीं देते। और अगर तुमने जिंदगी में कभी भी कोई भी साउथ इंडियन मूवी देखी होगी, मेरे को लगता है तुम्हारा भी मेरे जैसा एक सवाल होगा कि साउथ इंडियन वालों को स्कॉर्पियो से इतना प्यार क्यों है? हर मूवी में 4-5 स्कॉर्पियो ना दिखाई, ना फाड़ी, ना उड़ाई, उनका खाना हजम नहीं होता। मतलब अब तो हालात ऐसे हो गए ना कि मैं रास्ते में जब स्कॉर्पियो देखता हूँ मुझे लगता है उड़ेगा भाई, ये उड़ेगा। मैं सही बता रहा हूँ, इन चीजों के लिए मेरे पास कोई एक्सप्लेनेशन नहीं, ये तुम्हें साउथ इंडियन वाले ही बता सकते हैं। और तुम्हें लगता होगा आयरन मैन बहुत ओरिजिनल कॉन्सेप्ट है, बट ना ना ना, वो भी कॉपी है साउथ इंडियन मूवी से। bollywood भी वहीं से कॉपी करता है, हॉलीवुड भी वहीं से कॉपी करता है। अगर तुम में दिमाग है और तुम इतना टिके हो तो भाई अभी छोड़ दो, क्योंकि नेक्स्ट सीन तुम्हें हार्ट अटैक दे सकता है। और ना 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 ना, ये जो बाउंसिंग इफेक्ट है ये सिर्फ गोलियों के साथ नहीं, इंसानों के साथ भी है। Have a look. और जिंदगी में खुदा ना खास्ता कभी ऐसे दिन आ जाए कि तुम्हारे घर से कोई किडनैप हो जाए और तुम्हें उस Family मेंबर को किडनैपर से छुड़ाने जाना पड़े। पर अगर कभी जाना पड़ जाए तो ये नेक्स्ट सीन तुम्हें किडनैपर से अपने रिश्तेदारों को, अपने घर वालों को कैसे बचाती है उसका बेस्ट एग्जाम्पल है। फर्स्ट स्टेप is, जब भी घर वालों को छुड़ाने जाओ बुलेट पे जाओ, और अगर तुम पुलिस वाले निकले तो अपनी पुलिस गन का यूज मत करना, क्योंकि उसमें बहुत बड़े पंगे हो सकते हैं, वो लॉजिक बना देगा। But South Indian fuck logic man, मैं तीर कमान यूज करूंगा। और फिर एक पॉइंट ऐसा भी आएगा जब तुम्हारे तीर खत्म हो जाएंगे, पर तुम हार नहीं मान सकते क्योंकि फक लॉजिक। तुम्हें आसपास पक्का कुछ ना कुछ मिलेगा, चूहा, कुत्ता, बिल्ली, और इस केस में तो मुर्गी भी मिल सकती है। तुम उस मुर्गी को तीर बना के उस विलन को मारो, मुर्गी मारेगी भी और अंडा भी देगी। और इससे पहले कि मैं ये एपिसोड खत्म करूं, मेरा फेवरेट सीन, कोई कमेंट्री नहीं है इसके लिए, देखो और एंजॉय करो।
मतलब साउथ इंडियन वाले इतने इंटेलिजेंट है कि ट्रेन बचाने के लिए ट्रेन की पटरियों पे हाथ डाल देते हैं और उंगली कटती नहीं है। यहाँ पे कल मैं आलू काट रहा था, उससे मेरी उंगली कट गई। तो यार इसी रेलवे ट्रैक पे अपना सर फोड़ते हुए इस एपिसोड को हम यहीं खत्म करते हैं। I hope तुम लोगों ने एंजॉय किया हो। मुझे मालूम है तुम लोग सोच रहे हो कि इसमें तो बहुत सारे सीन ले सकता था, फिर मैंने ये सिलेक्टेड सीन क्यों लिए? इसका मतलब एक ही होता है, पार्ट 2 the sequel. अगर इस वीडियो पे 1000 लाइक आते हैं तो पक्का हम इसका पार्ट 2 करेंगे, जिसमें मैं वो सीन दिखाऊंगा जो आज तक तुमने कभी नहीं किसी भी वीडियो में देखे होंगे, क्योंकि तुम्हें पता नहीं मैं कितना बड़ा south Indian movie fan हूं। तो अगर तुम चाहते हो पार्ट 2, 1000 लाइक। और अगर तुम नए हो और इतना टिक चुके हो तो वो लाल वाला बटन तुम्हारा इंतजार कर रहा है। Hit that subscribe button and join the strongest family on YouTube India. तो अभी के लिए इतना कॉफी है, आपसे अगली मुलाकात होगी कल एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अलविदा। सेडक्टिव बाय बोलता हूं मैं, चलो बाय।